नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में बिहार पुलिस फायरमैन के लिए टॉप 20 क्वेश्चंस कराऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत की पहली गैर कांग्रेसी सरकार का नेतृत्व करने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो यहाँ पे सही जवाब होगा, पहले गैर कांग्रेसी सरकार का नेतृत्व करने वाले पहले प्रधानमंत्री भारत के मोरारजी देसाई थे, ऑप्शन नंबर ए। और मोरारजी देसाई जो है जनता पार्टी से थे और इन्होंने 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, पाल राजवंश की राजधानी कहाँ थी? आपका बिहार से रिलेटेड ये क्वेश्चन हैं। आ, पाल राजवंश की राजधानी जो है ये आपका मुंगेर था। अगर आपका भागलपुर भी ऑप्शन में रहता तो वो भी सही हो जाता, लेकिन ऑप्शन में वो नहीं है, तो मुंगेर को आप आंसर कर सकते हैं। और पाल राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? तो धर्मपाल। और धर्मपाल ने ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है भागलपुर में की है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, इंग्लिश चैनल के पार तैरने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इंग्लिश चैनल के पार तैरने वाली पहली भारतीय महिला थी Aarti Shah, option number A. और इंग्लिश चैनल जो है अटलांटिक महासागर का एक हिस्सा है। कभी-कभी पूछ लेता है इंग्लिश चैनल की लंबाई और चौड़ाई, तो ध्यान रखिएगा पाँच सौ तिरासी किलो, पाँच सौ तिरसठ किलोमीटर जो है इसकी लंबाई है और चौरासी दो सौ चालीस किलोमीटर। अगला देखिए, भारतीय मानक समय की गणना कहाँ के क्लॉक टावर से की जाती है? यानी कि भारत में जो हम समय देखते हैं यहाँ ये जो है कहाँ के समय के अनुसार चलता है, कहाँ के टावर के अनुसार? तो ये मिर्जापुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मिर्जापुर जो है ये आपका उत्तर प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, सिल्वर फाइबर क्रांति किससे संबंधित है? यानी कि सिल्वर फाइबर क्रांति जो है ये किससे संबंध रखते हैं ये आपको बताना है। तो ये जो है कपास से संबंधित है। और कपास मुख्य रूप से भारत के किस राज्य में होता है? तो ध्यान रखिएगा गुजरात में। गुजरात जो है अग्रणी है कपास के क्षेत्र में। अगला देखिए, संविधान के अनुच्छेद 19 के अनुसार स्वतंत्रता के संबंध में कितने अधिकारों का संरक्षण प्राप्त है? तो देखिए डायरेक्ट प्रश्न यहां से पूछेगा कि स्वतंत्रता के संबंध में ये जो अधिकार दिया गया है ये संविधान के किस अनुच्छेद में है? 19 में। कितने अधिकार है? तो ध्यान रखिएगा छह अधिकार। पहले जो था सात अधिकार था, लेकिन उसको हटा दिया गया। कौन वाला हटाया गया? संपत्ति का अधिकार हटाया गया। संपत्ति का अधिकार जो है अब कानूनी अधिकार हो गया। यहाँ पर जो संविधान के अनुच्छेद 19 में जो स्वतंत्रता के संबंध में अधिकार दिया गया है उनमें कौन कौन है? भाषण और अभिव्यक्ति, सभा, संघ, आंदोलन, आवास और व्यवसाय। अगला देखिए।
क्वेश्चन नंबर सात, ब्लू जे, ये ब्लू जे एक पक्षी है, इसका नाम दूसरा है इंडियन रोलर। आप चित्र में देख सकते हैं ये इंडियन रोलर जो है कितने भारतीय राज्यों का राजकीय पक्षी है, जरा ध्यान से इसको ध्यान रखिएगा। ये इंडियन रोलर जो है चार राज्यों का राजकीय पक्षी है। और आपको बता दें ये इंडियन रोलर का दूसरा नाम कोर्सियस बेंगालेंसिस है। और ये चार राज्य की जो राजकीय पक्षी है वो है आपका उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक। अगला देखिए खजुराहो किस राज्य में है? खजुराहो जो है आपका मध्य प्रदेश में है। अगला देखिए इनमें से कौन सी गैस कोयले की खदानों में विस्फोट का कारण बनती है? तो कोयले की खदानों में जो विस्फोट का कारण बनती है उस गैस का नाम है मीथेन, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए पीन वैली राष्ट्रीय उद्यान यानी कि पीन वैली नेशनल पार्क जो है किस इंडियन स्टेट में है? तो ये होगा आपका Himachal Pradesh, option number C. और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है हिमाचल प्रदेश में कुछ अन्य नेशनल पार्क है जैसे कि ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान, पीन वैली राष्ट्रीय उद्यान, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान, इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान और सिंबल बारह राष्ट्रीय उद्यान भी हिमाचल प्रदेश में है। अगला देखिए भावाई, भावाई जो है किस राज्य का लोक नृत्य है? आप देख सकते हैं महिला जो है इस तरह से डांस करती है, ये भावाई लोक नृत्य जो है राजस्थान का है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क किस राज्य में है? तो यह है आपका चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क जो है यह आपका गुजरात में है, ऑप्शन ए। अगला देखिए भारत में नीली क्रांति का जनक के रूप में किसे जाना जाता है? नीली क्रांति के जनक इंडिया में हीरालाल चौधरी को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? Rawat Bhata nuclear power plant ये किस राज्य में है? तो रावत भाटा, रा से रावत, रा से राजस्थान, ऑप्शन ए सही जवाब। अगला देखिए भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? यह आसान प्रश्न है लेकिन इससे कुछ क्वेश्चंस बन जाते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन जो है 1942 में शुरू हुआ था। आरंभ करने की तिथि पूछ लेती है कभी-कभी कि किस दिन शुरू हुआ था, 8 अगस्त को, ठीक ना। और भारत छोड़ो आंदोलन का दूसरा नाम क्या है? अगस्त क्रांति या फिर अगस्त आंदोलन। और ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? महात्मा गांधी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो है महात्मा गांधी कौन सा नारा दिया था? करो या मरो, डू और डाई। अगला देखिए 16 नंबर प्रश्न है रानी की वाव किस राज्य में है? रानी की वाव आपका गुजरात में है, ऑप्शन ए। अगला देखिए राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दंती दुर्ग, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए बिकमिंग एक बुक है, ठीक ना, बिकमिंग जो है एक किताब का नाम है, नाम है, इसके लेखिका कौन है? तो यह आपका आ, देखो ये गलती हो गया है, ऑप्शन ए नहीं होगा, मिशेल ओबामा है, ठीक ना। बिकमिंग पुस्तक के लेखक जो है कौन है? Michelle Obama, option number C. Michelle Obama कौन है? तो ये बराक ओबामा की पत्नी है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किस समिति ने मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश की थी? मौलिक कर्तव्य जो है आपका ग्यारह गो, ये किस समिति ने सिफारिश की जिसके बाद जो है ये संविधान द्वारा दिया गया आमजनों को? तो ये आपका स्वर्ण सिंह समिति थी, ऑप्शन नंबर डी। और स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जो है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य जोड़े गए? तो मैंने अभी तुरंत बताया ग्यारह मौलिक कर्तव्य को। अब एक प्रश्न आपके लिए है, बक्सर का युद्ध कब हुआ था? इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। सत्रह सौ चौसठ, सत्रह सौ सत्तावन या फिर पंद्रह सौ उनचालीस या पंद्रह सौ छिहत्तर। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? इस प्रश्न का सही जवाब नीचे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आपको अंत में बता दें कि वीडियो को लाइक करना है तो कर दीजिए, लेकिन शेयर जरूर कीजिएगा। और पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है टॉप क्वेश्चंस वाले तो आप जरूर देख लीजिए, आपके स्क्रीन पर आ चुका है या फिर नीचे कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा। यहाँ पर बिहार पुलिस फायरमैन का प्लेलिस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकन को क्लिक कर लेना है। उसके बाद जो है ये आपका ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार में मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.